नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Roshan, one double four one recipes में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे पनीर की बहुत ही टेस्टी एंड Restaurant Style में रेस्टोरेंट के टेस्ट के साथ पनीर लबाबदार की रेसिपी। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पर तेल में दालचीनी, तेजपत्ता, लौंग, तीन से चार काली मिर्च को सौटे कर लिया है। अब हम इसमें लहसुन की कलियां ऐड कर लेंगे, साथ में अदरक के टुकड़े ऐड करना है, अच्छे से सौटे करना है। आप देख सकते हो लहसुन और अदरक का कलर चेंज होना शुरू हो गया है। अब हम यहाँ पर प्याज ऐड करेंगे। प्याज हमने दो नंग ली है, स्लाइस में कट करके लेना है, अच्छे से मिक्स करना है। प्याज को ट्रांसपेरेंट होने तक हमें प्याज को पकाना है। हमारी प्याज आप देख सकते हो हल्की सी ट्रांसपेरेंट हो गई है। अब हम इसमें दो सूखी लाल मिर्च ऐड करेंगे। अब हम इसमें काजू के टुकड़े ऐड कर लेंगे। इसको भी हमें अच्छे से सौटे करना है। दो से तीन मिनट तक कुक होने देंगे। काजू के टुकड़े ऐड करने से ग्रेवी बहुत ही अच्छे से बनती है। आप चाहो तो मगजतरी का बी भी यहाँ पर ऐड कर सकते हो। ये दोनों से ग्रेवी गाढ़ी बनेगी। अब हम इसमें टमाटर ऐड कर लेंगे। टमाटर भी हमने यहाँ पर प्याज के नाप से ही दो नंग लिया है। अच्छे से मिक्स करना है। हमारी सारी चीज़ें अच्छे से पक जाए इसलिए टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करेंगे। नमक से सारी चीज़ें अच्छे से पक जाती है। अच्छे से मिक्स करना है। अब हम टमाटर को मैश होने तक पका लेंगे। स्लो फ्लेम पे ही सारी चीज़ें पकाना है। तब तक दूसरी तरफ हम पनीर के टुकड़े कट कर लेंगे। मीडियम साइज में कट करना है। पनीर के टुकड़े कर लिए हैं। अब हम पनीर को फ्राई कर लेंगे। पैन में तेल गरम हो गया है, सारा पनीर ऐड कर लेंगे। गैस की फ्लेम हमें स्लो रखनी है। पनीर हमने सेट कर लिया है। ऊपर हम सूखी लाल मिर्च स्प्रिंकल कर लेंगे। टेस्ट के हिसाब से लेना है। थोड़ा हल्दी पाउडर ऐड कर लेंगे। टेस्ट के हिसाब से हम यहाँ पर नमक ऐड कर लेंगे। अब हमें पनीर को कुक होने देना है।
अब हम पनीर को पलट लेंगे और अच्छे से पनीर को सेलो फ्राई करना है। इस तरह से चला के पनीर को सेलो फ्राई कर लेंगे। अच्छे से मिक्स भी हो गया है और पनीर को हमें अभी साइड से पलट पलट कर फ्राई करना है। पनीर सेलो फ्राई हो गया है। अब हम पनीर को तेल से निकाल लेंगे। दूसरी साइड हमारी प्याज सॉफ्ट हो गई है और टमाटर भी अच्छे से गल गए हैं। एक कप जितना पानी ऐड करेंगे, क्योंकि हमें ग्रेवी बनानी है तो पानी में एक उबाल आने तक पकाना है। पानी में उबाल आना शुरू हो गया है। अब हम गैस की फ्लेम बंद कर लेंगे और प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा कर लेंगे और मिक्सर में ऐड कर लेंगे। प्याज टमाटर ठंडा हो चुका है, मिक्सर में ऐड कर लिया है। अच्छे से ब्लेंड करना है हमें। वापस प्याज वाली पैन में तेल ऐड करेंगे। तेल हम दो चम्मच जितना ही ऐड करेंगे। अच्छे से गरम कर लेंगे। तेल गरम हो गया है। एक चम्मच जीरा ऐड करेंगे। तड़के के लिए अच्छे से चटकने देंगे। जीरा अच्छे से चटक गया है। अब हम इसमें अदरक, लहसुन और हरी मिर्च की पेस्ट ऐड करेंगे। पेस्ट को भी तेल में सोटे करना है। अब हम प्याज ऐड करेंगे। प्याज हमने चॉप करके लिया है। दो से तीन नंग जितनी प्याज ली है। अच्छे से मिक्स करके कुक होने देंगे। प्याज का कलर चेंज हो गया है और पानी भी एब्जॉर्ब हो गया है। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच सूखी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया जीरे का पाउडर। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। दो मिनट तक चलाते जाएंगे। अब हम दो से तीन चम्मच जितना पानी ऐड करेंगे ताकि हमारे मसाले जले नहीं। अच्छे से मिक्स करके कुक होने देंगे। पानी एब्जॉर्ब हो चुका है। अब हम टमाटर ऐड कर लेंगे। टमाटर के बीज हमने निकाल लिया है, छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए हैं। अच्छे से मिक्स करना है। अब हमें टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करना है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो से तीन मिनट तक पकने देंगे।
हमारे टमाटर गल गए हैं। अब हम ब्लेंड किया हुआ प्याज, काजू वगैरह सभी का पेस्ट ऐड कर लेंगे। आप देख सकते हो ग्रेवी की थिकनेस, सारी पेस्ट यहाँ पर ऐड करनी है। मिक्सर में पानी ऐड करके उसको भी हम साथ में ले लेंगे। अच्छे से मिक्स करते जाना है। गैस की फ्लेम मीडियम रखेंगे। आप देख सकते हो काजू से हमारी ग्रेवी कितनी अच्छी बनी है। मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम एक उबाल आने तक दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। स्लो फ्लेम पे ग्रेवी में उबाल आना शुरू हो गया है। अब हम पनीर ऐड कर लेंगे, जिसको हमने सेलो फ्राई करके रखा था। सारे टुकड़े ऐड कर लेंगे और मसाला भी। ऊपर से घर की फ्रेश मलाई ऐड कर लेंगे। साथ में रेस्टोरेंट टेस्ट के लिए रोस्ट की हुई कसूरी मेथी ऐड करेंगे एक चम्मच जितनी, और अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो से तीन मिनट तक कुक होने देंगे। दो से तीन मिनट हो गई है। एक चम्मच गरम मसाला ऐड कर लेंगे। अब हम ऊपर से पनीर को छीन लेंगे। उसके लिए दो से तीन टुकड़े बचा के रखे थे, अच्छे से छीन लेंगे। साथ में हरा धनिया ऐड कर लेंगे, मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम बंद करके गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे। ये रेडी हो गई हमारी Restaurant Style में वही टेस्ट के साथ पनीर लबाबदार की रेसिपी। आप जर-, जरूर घर पर ही बना के टेस्ट का मजा लीजिए। आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें।